और अब बात हिसार की, जहां 70 करोड़ की लागत से सूर्यनगर अंडरपास ओवरब्रिज बनकर तैयार है। haryana के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर रणबीर गंगवा ने उद्घाटन से पहले इस ओवरब्रिज का निरीक्षण किया। इस खबर से जुड़ी ज्यादा जानकारी के लिए haryana के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर रणबीर गंगवा से खास बातचीत की है टोटल न्यूज के associate editor doctor Mahesh Kumar ने।
दशकों का इंतजार अब खत्म हुआ। सूर्यनगर आरओबी बनकर पूरी तरह तैयार इस वक्त नजर आ रहा है और उद्घाटन के लिए अब अधिकारी इसका मुआयना करते हुए नजर आ रहे हैं। haryana के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर भी इसका मुआयना करने पहुंचे। रणबीर गंगवा इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। दशकों का इंतजार हिसार के लोगों को था। सूर्यनगर और इससे आगे पड़ने वाले तमाम जो रेजिडेंशियल सेक्टर्स हैं बेहद परेशानी की हालत में थे। अब ये परेशानी खत्म होने जा रही है और दशकों का इंतजार अब खत्म होने वाला है।
बिल्कुल पूरे हिसार शहर की मांग थी कि ये जो है आरओबी सूर्यनगर वाला ये बने और बहुत ही मैं कहूँगा कि दिक्कत वाला ये था, बड़े ड्राइंग और करके हमारे आदरणीय डॉक्टर साहब हैं डॉक्टर कमल गुप्ता जी, इनका तो बड़ा प्रयास रहा है इसके बारे में करने का। अंततः आज ये पूरा शुरू होने जा रहा है। मैं बधाई देता हूँ पूरे शहरवासियों को। इससे निश्चित रूप से शहर के जो जाम होता है उससे भी निजात मिलेगी। और भी हम प्लान कर रहे हैं कि ताकि शहर के जाम से जो है शहर को निजात मिले और भी कई चीज़ें हम लेकर के आएंगे, चाहे वो जो पीएलए वाले जो रोड है वो वो भी हम बनाने का काम करेंगे। अभी जो हमारा साउथ बाईपास है उसका आरओबी वो भी शुरू हो जाएगा, तो इससे काफ़ी राहत मिलेगी।
एलिवेटेड रोड की घोषणा भी मुख्यमंत्री की तरफ से बजट में की गई थी, क्या उस पर कोई कामकाज आगे बढ़ाएंगे?
अभी एक बारी ये मैंने जैसे कहा कि जो रोड है हम सोच रहे हैं कि ये रोड हम बना दें और एक भी ये भी शुरू हो जाता है, उसके बाद में देखते हैं कि क्या ज़रूरत रहती है या नहीं रहती है, उसके बाद में उस पर विचार किया जाएगा।
इस आरओबी में अंडरपास भी बनाए गए हैं, दो अंडरपास इसमें तैयार किए गए हैं। कितनी लागत से तैयार किया गया और कितना वक्त इसे तैयार करने में लगा?
आ, मुझे लगता है कि शायद साढ़े छप्पन करोड़ रुपए के करीब इसमें लागत आई है और आ, टाइम तो मेरे ख्याल से दो है उन्नीस में स्टार्ट हुआ था, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड था काफ़ी, बड़ी ही इसमें ड्राइंग का और का, क्योंकि डबल लाइन है, आगे फिर कॉलोनी बसी हुई है, लेकिन आ, अंत में ये जो है बन के तैयार हो गया। ये बड़ी खुशी की बात है शहर के लिए भी, और मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब के लिए तो बड़ी और भी खुशी की बात होगी कि इनका बड़ा सपना था।
मुआयना आप कर रहे हैं, कब तक ये इंतजार खत्म हो जाएगा, उद्घाटन कब तक?
उद्घाटन का आप मान के चलिए कि हम अगले पंद्रह दिन के अंदर माननीय मुख्यमंत्री महोदय से समय लेकर के इसका उद्घाटन करवाएंगे।
haryana विधानसभा का सत्र आने जा रहा है, कौन से ऐसे विधेयक है जो कि सरकार अब लाने जा रही है?
अभी तक इस पर कोई विधेयकों पर चर्चा हुई नहीं है और सरकार विधेयक भी ला सकती है। अभी क्योंकि जल्दी सेशन आ गया इसलिए क्वेश्चन our तो मुझे लगता नहीं होगा इसके अंदर, लेकिन कॉलिंग अटेंशन वगैरह कोई विपक्ष जो है दे सकता है। और पहले जो है कल महामहिम राज्यपाल महोदय का अभिभाषण होगा, उसके बाद में विधायी कार्य जो शुरू होंगे।
एचकेआरएम के पोर्टल पर नौकरी करने वाले लोगों को अट्ठावन साल तक नौकरी की गारंटी, ये सरकार की तरफ से चुनाव के दौरान वायदा किया गया था। ये वायदा विधेयक के जरिए पूरा करेंगे?
अभी इस पे विचार किया जाएगा, कोई न कोई जो भी जरूरत होगी उसमें कदम उठाया जाएगा।
तो अब ये मानकर चलें कि अब पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हिसार के हैं, तो ऐसे में हिसार के विकास को अब और ज्यादा रफ्तार मिलने वाली है।
हिसार को तो मिले ही मिलेगी, पूरे haryana को हम विकास कार्य जो विकास की गति देने का काम करेंगे।
चलिए एक बार आपको तस्वीरों के जरिए दिखाने की हम कोशिश करेंगे किस तरीके से ये खास आरओबी यहाँ पर तैयार किया गया है। इसके अलावा दो अंडरपास भी इस आरओबी के साथ ही तैयार किए गए हैं। काफी टेक्निकल ये पूरा मामला माना जा रहा था, लेकिन अब इंतजार खत्म होने को है और ये जो आरओबी है अब तैयार हो चुका है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी का समय इसके लिए लिया जा रहा है। किसी भी वक्त उद्घाटन का जो वक्त है वो मुख्यमंत्री की तरफ से मिल जाएगा और उसके बाद हिसार के सूर्यनगर के इस आरओबी का उद्घाटन मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के हाथों करवाया जाएगा। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.